Hello friends and welcome to our YouTube channel The Unfiltered Education. My name is Nikhil Saini and I am in front of you with another The Hindu analysis. आज हम वापस the Hindu के बारे में बात करेंगे और ऐसे टॉपिक्स के बारे में चर्चा करेंगे जिसके ऊपर से क्वेश्चन बन सकते हैं हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर। सो, आज के अगर हम lecture की बात करें तो ये तीन सेक्शन के अंदर हम कंप्लीट करेंगे, जिसके अंदर एक सेक्शन होने वाला है हमारा इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर, दूसरा सेक्शन एज यूजुअल हम जिसके अंदर एडिटोरियल्स को discuss करेंगे और थर्ड इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के बारे में बात करेंगे, ऐसे आर्टिकल्स जो एडिटोरियल के अलावा हैं बट उसको हम एग्जाम के अंदर यूज कर सकते हैं, उसके अंदर दी गई इंफॉर्मेशन को हम अपने मेंस के आंसर के अंदर इंक्लूड करते हैं। तो इस तरीके से आज का हमारा ये Video lecture हम कंप्लीट करेंगे। एंड तक जुड़े रहिएगा, सारी इंफॉर्मेशन देखिएगा, क्योंकि मेरा पर्सनली ये मानना है कि आधा नॉलेज जो है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है। अगर आप पढ़ रहे हैं तो पूरी चीज़ पढ़िए, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो वीडियो को यहीं बंद कर दीजिए, जब टाइम हो तब इस Video lecture को देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का Video lecture. अब बात कर लेते हैं आज की हेडलाइंस की। Kerala government moves to divest governor of chancellor role. अब यहाँ पे क्या किया जा रहा है और प्रॉब्लम क्या है उसे समझ लेते हैं। तो गवर्नर जो है केरला के एज ए चांसलर, उन्होंने क्या किया, एपीजे अब्दुल कलाम टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी में अपना एक चांसलर अपॉइंट कर दिया जो गवर्नमेंट नॉमिनीज थी उनको साइड में रखते हुए, जिसके खिलाफ प्रोटेस्ट आया गवर्नमेंट द्वारा। और अभी हाल फिलहाल में जो है उन्होंने क्या किया, बाकियों के भी रेजिग्नेशन मांग लिए इस बेसिस पे कि वो भी जो है यूजीसी की गाइडलाइंस को वायलेट कर रहे हैं। ये सारी चीजें सामने आई। अब क्या गवर्नर ऐसा कर सकते हैं कि नहीं, वो अपना एक अलग इशू है, बट ये इस तरीके का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। अब उसके ऊपर केरला गवर्नमेंट ने कदम ये उठाया है कि हम गवर्नर को एज ए चांसलर के रोल से बाहर कर देंगे। उसके लिए क्या मेथडोलॉजी वो अपनाने वाले हैं, सबसे पहले वो एक ऑर्डिनेंस सबमिट करने वाले हैं। हम सब ये जानते हैं that governor works according to the aid and advice of the CM and council of minister. CM and council of minister एक ऑर्डिनेंस लाएँगे और वो गवर्नर को देंगे कि हम ये चाहते हैं कि गवर्नर को किसी भी तरीके का रोल ना दिया जाए एज ए चांसलर, हम उन्हें जो है यहाँ से फ्री कर रहे हैं, उन्हें चांसलर के रोल से हटा रहे हैं। अगर गवर्नर इस पे साइन करने से मना कर देती है तो लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट गवर्नमेंट जो केरला के अंदर फिलहाल है और वो अपोजिशन फेस कर रही है, किसके थ्रू, गवर्नर के थ्रू, तो वो क्या करेंगे, एक बिल प्रेजेंट करेंगे असेंबली के अंदर उन्हें रिमूव करने के लिए as a chancellor, not as a governor. तो ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई हैं। इसके अलावा एम एम पुंछी कमीशन की भी ये रिकमेंडेशन थी कि गवर्नर के ऊपर से ये बर्डन हटा देना चाहिए कि उसे एज ए चांसलर भी काम करना पड़े यूनिवर्सिटीज का। तो ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई हैं। इसके अलावा इसके बारे में हमने डीप डिस्कशन किया है हमारे अदर इंपॉर्टेंट आर्टिकल सेक्शन में, जिसके बारे में हम लास्ट में डिस्कशन करेंगे, तो लास्ट तक बने रहिए। अब बात कर लेते हैं दूसरी न्यूज की। D Y Chandrachud takes charge as the fiftieth chief justice of India. अब हमारे सामने fiftieth chief justice of India आ चुके हैं, जिनका नाम है honourable chief justice of India D Y Chandrachud. उन्होंने चार्ज ले लिया है।
उनका शपथ ग्रहण समारोह हुआ राष्ट्रपति भवन में और उन्हें शपथ दिलाई हमारे प्रेसिडेंट ऑनरेबल द्रौपदी मुर्मू जी ने। इनका टेन्योर दो साल का रहने वाला है, ये दो साल इंडियन जुडिशरी को हेड करेंगे। इस, इसके अलावा इनके फादर जो हैं why we Chandrachud, वो भी इंडिया के चीफ जस्टिस रह चुके हैं और उन्होंने लॉन्गेस्ट टेन्योर सर्व किया है लगभग लगभग सात साल का। अब जब हम बात करते हैं honourable justice D Y Chandrachud के बारे में, तो इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जजमेंट हमारे सामने रखे हैं। इन्होंने अयोध्या लैंड डिस्प्यूट के ऊपर अपना निर्णय सुनाया, राइट टू प्राइवेसी पे भी इन्होंने जो है लीड जजमेंट लिखा in justice K S Puttaswamy versus Union of India case के अंदर। इसके अलावा इन्होंने जो है section 377 of Indian Penal Code इसे नीचे गिरा दिया, कहा कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। उसके अलावा इन्होंने आधार कार्ड को वैलिड करार दिया, शबरीमाला इशू पे भी इनका जजमेंट आया और इन्होंने जो परमानेंट कमीशन होना चाहिए वुमन का आर्मी के अंदर, उसके लिए भी रास्ता खोला। ये इलाहाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। अब माना यह जा रहा है कि इनके नेतृत्व में बहुत ही बढ़िया काम होने वाला है, लोगों के अंदर एंथुजियाज्म है। उसके अलावा इन्होंने खुद कहा कि मैं कुछ बोलूंगा नहीं, बल्कि मेरा काम जो है वो आपके सामने दिखेगा। चलिए बात करते हैं आज के एडिटोरियल की, the EWS judgment and the shadow of Pandora. अब आते हैं आज के इस एडिटोरियल के ऊपर और इसके बारे में डिस्कशन करते हैं। हाल फिलहाल में ही हमने ये देखा कि जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को दिया गया 10% का कोटा है by 103rd Constitutional Amendment Act of 2019, उसे वैलिड करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये चीज सही है। अब ये एडिटोरियल इस जजमेंट के ऊपर नहीं है, इसके अलावा एक दूसरे जजमेंट के ऊपर है जो 2015 में दिया गया है। सात साल पहले a bench of Justice Ranjan Gogoi and R F Nariman struck down the UPA government's 2014 notification including Jats in the central list of other backward classes. Other backward classes के अंदर जाट्स को इंक्लूड किया गया था 2014 के अंदर, जिसे नल एंड वॉइड करार दे दिया गया। उसके अलावा बहुत सारी अलग-अलग ऑब्जर्वेशन भी आई इस चौसठ पेज के डिसीजन के अंदर, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे कि किस तरीके से वो हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहाँ पे यह बताया गया कि अब स्टेट को उस परसेप्शन से नहीं चलना चाहिए कि कौन अपने आप को सेल्फ प्रोक्लेम कर रहा है कि मैं सोशली बैकवर्ड हूं। उसके अलावा उन्हें यह देखना चाहिए कि क्या वो पर्टिकुलर क्लास सही में सोशली बैकवर्ड है, क्या उसे रिजर्वेशन की जरूरत है। इन सारी चीजों के बारे में हमें ध्यान देना चाहिए। हम मानते हैं कि कास्ट जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है इस चीज को तय करने में कि क्या वो सोशली बैकवर्ड है या नहीं, बट सिर्फ कास्ट उसके अंदर इंक्लूड हो ये चीज सही नहीं है। तो अब हमें और भी पैरामीटर्स को देखना पड़ेगा और भी क्राइटेरियाज को देखना पड़ेगा ये चीज जज करने के लिए कि क्या वो पर्टिकुलर कास्ट बैकवर्ड है या नहीं। यहाँ पे उन्होंने कहा कि जब हम हिस्टोरिकल कंडीशंस को देखते हैं और पर्टिकुलरली हिंदू सोसाइटी के अंदर, तो बैकवर्डनेस को कास्ट के साथ ही जोड़ा जाता है, बट हमारी सोसाइटी चेंज हो रही है, हम इवॉल्व कर रहे हैं और कंटिन्यूअसली इवॉल्व कर रहे हैं, इसलिए नए प्रैक्टिसेस आनी चाहिए, नई मेथड्स आनी चाहिए और नए यार्डस्टिक्स आने चाहिए इस चीज को तय करने के लिए कि कौन बैकवर्ड है और कौन नहीं। ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है आर्टिकल 14 और आर्टिकल 16 के तहत कि हम जो कॉन्टिन्यूअस इवॉल्विंग इनपुट्स हैं उन्हीं के ऊपर जो है रिजर्वेशन दे लोगों को, ना कि किसी और बेसिस के थ्रू। क्या सोशली बैकवर्डनेस है उसके बारे में भी कोर्ट ने यहाँ पे जो है चर्चा की। एजुकेशनली और इकोनॉमिक बैकवर्डनेस जो है उसी को पैमाना लिया जाता है सोशल बैकवर्डनेस का, बट ये चीज जरूरी नहीं है, इसके अंदर अलग-अलग तरीके के क्राइटेरियाज लिए जा सकते हैं। हम मानते हैं कि एजुकेशनल और इकोनॉमिक बैकवर्डनेस जो है सोशल बैकवर्डनेस में कंट्रीब्यूट करती है, पर ये सिर्फ सोल क्राइटेरिया नहीं है। क्या जो एजुकेशनली बैकवर्ड है या इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, ये जरूरी है कि उन्हें सोशली भी डिस्क्रिमिनेट किया जाए? तो इसके अंदर और भी पहलू आ जाते हैं, जैसे सोशल, कल्चरल, इकोनॉमिक, एजुकेशनल और पॉलिटिकल भी। तो सारे पैमाने को तय करो, ना सिर्फ एजुकेशनल और इकोनॉमिक। तो इसका जो व्यू है, इसका परव्यू है, उसको भी बढ़ाने की कोशिश की। इसके बाद कोर्ट ने कहा कि कास्ट के अलावा एक क्लास भी ऐसा सेक्शन हो सकता है जिसे हम कंसीडर कर सकते हैं रिजर्वेशन देने के लिए। बट अगेन जैसे हम कास्ट को सिर्फ कास्ट को तय करके ये चीज उन्हें रिजर्वेशन दे रहे हैं, वैसा यहाँ पे भी नहीं हो सकता। क्लास के अलावा भी उनके अलग-अलग फीचर्स होने चाहिए कि वो पर्टिकुलर क्लास से बिलोंग तो करते हैं, बट उनकी बैकवर्डनेस क्यों है उसके बारे में भी और चीजें यहाँ पे बताई जानी चाहिए। तो यहाँ पे ये चीज के लिए इंसिस्ट किया गया कि अब जो है नई मेथड्स आए जिसके थ्रू ये डिटरमाइन किया जा सके कि कौन सी कास्ट या क्लास जो है वो बैकवर्ड है। सो अब ये पॉलिसी मेकर्स के लिए थोड़ा सा सरदर्द बन जाएगा, किस तरीके से उसको समझने की कोशिश करिएगा। जितना भी हमने जजमेंट पढ़ा, जितनी भी चीजें पढ़ी जो उन्होंने जजमेंट के अंदर कही, क्या वहां पे एक पर्टिकुलर कोई भी तरीके का प्रिंसिपल दिया गया? ये सिर्फ एक रफ ड्राइंग बना दी गई है सुप्रीम कोर्ट द्वारा कि ऐसा ऐसा होना चाहिए। देखो हम तो चाहते हैं इस तरीके का कुछ बने, ठीक है, जैसे नहीं हम कोई शॉप पे जाते हैं, नहीं नहीं वैसा दिखाओ वैसा दिखाओ, हम कोई क्लियर पिक्चर ही नहीं बता रहे अगले को, तो किस तरीके से वो चीज सामने आएगी। यहाँ पे भी वही चीज हम देख रहे हैं, कोई तरीके की क्लियर पिक्चर नहीं बताई गई है, एक तरीके से रफ डायग्राम बना दिया गया है जिसको लेके एक पूरा स्केच बनाना है पॉलिसी मेकर्स को, एक डिटेल्ड स्केच बनाना है जिसके अंदर हर एक बारीकी इंक्लूड करनी है। तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कास्ट को सिर्फ वो ले नहीं सकते, कास्ट के अलावा बाकी चीजों को भी लेना पड़ेगा। अब बाकी क्राइटेरियाज क्या हो सकते हैं? क्राइटेरियाज की तो लिस्ट ही बहुत लंबी है। क्लासेस के साथ भी वही प्रॉब्लम आ गई कि क्लास अगर इंक्लूड कर रहे हैं तो बाकी क्राइटेरिया उसके अंदर क्या इंक्लूड करेंगे। दूसरी चीज, सिर्फ पास्ट में उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, सिर्फ ये एक पैमाना नहीं होना चाहिए उन्हें रिजर्वेशन देने का, बल्कि इसका जो स्कोप है वो और ज्यादा वाइड किया जाना चाहिए। तो ये सारी चीजें जब बताई गई हैं जजमेंट के अंदर और रफ लाइंस के थ्रू बताई गई हैं, तो इसे स्केच बनाने में दिक्कत आ जाएगी पॉलिसी मेकर्स के लिए, इसे प्रॉपर पॉलिसी में बनाने के लिए दिक्कत आ जाएगी हमारी गवर्नमेंट को।
इसी चीज को देखते हुए justice Gogoi and R F Nariman suggested that government come back with a matrix to justify reservation. अब गवर्नमेंट अपना एक फॉर्मूला बना के लाए, एक इस तरीके का फॉर्मूला बना के लाए जो इस चीज को जस्टिफाई करे कि हमने उस पर्टिकुलर कास्ट या क्लास को क्यों रिजर्वेशन दी गई है। बट गवर्नमेंट ने इसको किसी भी तरीके से टच नहीं किया है। अब यहाँ पे ये जो पेंडोरा बॉक्स का नाम लिया गया है, पेंडोरा बॉक्स बेसिकली एक, एक बोल सकते हैं टर्म है जिसे यूज किया जाता है ऐसी चीज के लिए कि अगर उसे छेड़ा जाए तो आगे जाके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। ऐसी चीज़ें जिसको अगर थोड़ा भी इधर उधर किया जाए तो कॉम्प्लेक्स चीज़ें खड़ी हो जाएंगी। वैसा ही यहाँ पे हम देख पा रहे हैं, पूरी पूरी जो बेस है उसको वापस से हमें रिनोवेट करना पड़ेगा, वापस से इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना पड़ेगा, नए नए क्राइटेरियाज लाने पड़ेंगे, पैरामीटर्स लाने पड़ेंगे, कौन से पैमानों पे तय किया जाएगा। तो सारी चीज़ों के ऊपर वापस से, मतलब हम बोल सकते हैं जो हमारी रिजर्वेशन पॉलिसी है उसको वापस से जीरो पे ले जाना पड़ेगा और वहां से एक नया इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा होगा कि अब कौन से पैमानों पे रिजर्वेशन दी जाए। तो ये सारी चीज़ों में गवर्नमेंट जाना नहीं चाहती। और दूसरी चीज़, सुप्रीम कोर्ट ने भी किसी तरीके का उस पर फीडबैक नहीं लिया है कि आपने कितना काम किया है और कितना नहीं। तो ये चीज़ अभी हाल फिलहाल में जो है पीछे की तरफ चली गई, बट जब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के 10% कोटा को जस्टिफाई किया गया है तो ये चीज़ें वापस लाइमलाइट के अंदर आएंगी। जबकि हमारे जस्टिस त्रिवेदी ने ये कहा कि हम इसे वापस रीचेक करेंगे कि क्या ये रिजर्वेशन अभी हाल फिलहाल में दी जानी चाहिए for each and every one, economically weaker section, S C, S T, O B C, S E B C, सबके बारे में हम चेक करेंगे कि क्या अब रिजर्वेशन की ज़रूरत है भी या नहीं। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर discuss की गई हैं हमारे ऑनरेबल एमपी शशि थरूर साहब के द्वारा। अब बात कर लेते हैं दूसरे Editorial के बारे में जिसके अंदर चर्चा करी गई है पुलिसिंग के बारे में और किस तरीके से सेंटर और स्टेट्स के रिलेशन बेटर हो सकते हैं ताकि पुलिसिंग सिस्टम को और ज़्यादा सुदृढ़ किया जा सके, इस इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा मजबूत किया जा सके, इसके बारे में यहाँ पे चर्चा करी गई है। हाल फिलहाल में ही कॉन्फ्रेंस हुई दिल्ली के अंदर और उसने बहुत ज़्यादा इन सारी चीज़ों के बारे में चर्चा करी कि किस तरीके से देश के अंदर पुलिसिंग सिस्टम को और बेहतर किया जा सकता है और चीज़ों को और ज़्यादा बेटर किया जा सकता है। अब हमारे सामने ये जो डिबेट आ रही है कि सेंटर और स्टेट के बीच में पुलिसिंग को लेकर रिलेशन सही नहीं है, ये किस तरीके से आ रही है। तो हाल फिलहाल के अंदर ही कोयम्बटूर के अंदर बॉम्ब ब्लास्ट हुआ जो हम सबने देखा, जिसके बारे में पढ़ा भी। तो उसके अंदर ये ब्लेम किया जा रहा है स्टेट पुलिस को कि उन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया, बहुत ज़्यादा समय ले लिया एनआईए को इन्वेस्टिगेशन सौंपने में, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को ये चीज़ सौंपने में बहुत ज़्यादा समय ले लिया। बहरहाल इसके खिलाफ डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ने ये कहा कि मैं बिना इंक्वायरी किए, बिना प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन किए ऐसे ही थोड़ी सौंप देता वो चीज़, वो तो मेरा काम था जो मुझे करना था और इसी तरीके से नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को मैं अपना केस दे सकता था। तो ये बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस आ गए हैं सेंटर और स्टेट के बीच में। बहरहाल इस चीज़ से बचा जा सकता था।
कि कोई भी एक दूसरे के ऊपर इस तरीके के तंज ना कसे। तो यहाँ पे हम एक चीज़ तो साफ-साफ देख पा रहे हैं कि जो हारमोनियस रिलेशन है वो उतना बेटर नहीं है। कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, इश्यूज हैं दोनों के बीच में, तो उन्हें किस तरीके से बेटर किया जाए उसके बारे में यहाँ पे चर्चा करी गई। सो मेन फोकस यही होना चाहिए कि इन सारी चीज़ों को किस तरीके से हम करेक्ट करें और करेक्टिव मेजर्स लें, उसके बारे में ही हमें सोचना चाहिए, ना कि इस तरीके के स्टेटमेंट देने चाहिए। अब बात कर लेते हैं हमारे सरदार पटेल के विजन का। सरदार पटेल का विजन ऐसा था कि उन्होंने जितने भी डिसीजन लिए, मैं तो कोई भी नहीं देख पा रहा कि जो उनका उल्टा पड़ा हूँ। एक समय ऐसा था जैसे ही हमारा भारत देश आज़ाद हुआ तो सबने कहा कि ये जो ब्यूरोक्रेटिक मेजर्स हैं जो ब्रिटिशर्स ने लिए थे हमें सबड्यू करने के लिए, हमें एक्सप्लॉइट करने के लिए, कौन-कौन से आईएएस और आईपीएस, इन्हें हटा दो, इनकी कोई भी ज़रूरत नहीं है, अब हमारा देश आज़ाद हो चुका है। पर सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे वो थे एकदम सुदृढ़, आयरन मैन ऑफ इंडिया, किसी भी तरीके से नहीं झुकने वाले, तो उन्हें लगा कि नहीं ज़रूरत है हमारे देश को आईपीएस की, एक प्रोफेशनल पुलिसिंग सिस्टम की, तो वो अपनी चीज़ के ऊपर अड़े रहे और आज हम ये देख पा रहे हैं कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल वो चीज़ प्ले कर रही है हमारे देश के डेवलपमेंट के लिए। तो उनका ये डिसीजन किसी भी तरीके से गलत नहीं रहा। बट एक चीज़ अभी भी हम देख पा रहे हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो सेंटर के अंदर है और उसके अलावा स्टेट जो है उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट आ रहे हैं, किस चीज़ को लेके, टैलेंट को यूटिलाइज करने के रिलेटेड और रिसोर्सेज को यूज करने के रिलेटेड। तो अब हमारे यहाँ पे परफेक्ट बैलेंस बनाना पड़ेगा, हमको दोनों चीज़ों को साथ में लेके चलना पड़ेगा। इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कॉमरेडरी। सेंटर के पास सीआरपीएफ है, central reserve police force, BSF है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, आईटीबीपी है Indo Tibetan border police, CISF है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। अब ये सारी जितने भी फोर्सेज हैं ये स्टेट पुलिस के साथ कहीं ना कहीं साथ में काम करती हैं। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है कि इन दोनों एजेंसीज के बीच में जो है एक तरीके की कॉमरेडरी लाई जाए, इन दोनों के बीच में भाईचारा क्रिएट किया जाए ताकि ये साथ में आराम से काम कर सकें। बहुत बार इस चीज़ को लेके भी इशू क्रिएट होता है कि सीबीआई का गलत यूज किया जा रहा है सेंटर द्वारा स्टेट को सबड्यू करने के लिए, जिसके अंदर हम दोनों को ब्लेम कर सकते हैं कहीं ना कहीं। ऐसा नहीं है कि सीबीआई का कोई भी गलत यूज नहीं किया जाता और ऐसा भी नहीं है कि सीबीआई को हमेशा गलत चीज़ों के लिए यूज किया जाता है। बट एक चीज़ का हमें ध्यान देना है कि ये जो क्राइम्स है, इस तरीके के क्राइम्स है, ये सिर्फ स्टेट की बाउंड्री तक नहीं रहते, ये स्टेट की बाउंड्री के बाहर भी जाते हैं, तो उन्हें उस तरीके से हमें टैकल करना पड़ेगा। इन सारी चीज़ों के अंदर सीबीआई और जो सेंट्रल एजेंसीज हैं वो ज़्यादा बेटर फंक्शन कर सकती हैं। कमी क्या रह जा रही है, अब बाकी हमने प्रॉब्लम्स की सारी बात कर ली, कमी क्या रह जा रही है उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो सबसे बड़ी कमी तो ये है कि भले ही पुलिस जो है वो स्टेट सब्जेक्ट में आता हो under schedule 7 of the Indian constitution, but इसका मतलब ये नहीं कि हम यूनियन गवर्नमेंट की कोई हेल्प ही नहीं ले सकते। यूनियन गवर्नमेंट की हेल्प ली जा सकती है स्पेसिफिकली दो एरियाज में, ट्रेनिंग और टेक्नोलॉजी में। यहाँ ये बहुत ही मजबूत है, यहाँ पे इनका काम बहुत ही अच्छा हो सकता है।
दूसरी चीज, Sardar Vallabh Bhai Patel national police academy in Hyderabad, हर किसी ने नाम सुना होगा। ये तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जो भी ये Video lecture देख रहा है उन्होंने इस एकेडमी का नाम सुना है जहां पे आईएएस ऑफिसर्स को तैयार किया जाता है। तो क्या स्टेट पुलिस फोर्सेज इसका यूज नहीं कर सकती? जी हाँ, बिल्कुल कर सकती हैं और अपनी चीजों को बेटर कर सकती है, लीडरशिप क्वालिटीज को बेटर कर सकती है, अपनी स्किल सेट्स को बेटर कर सकती है, क्योंकि कोई भी हाथ नहीं पकड़ सकता। अगर पुलिस फोर्स की ट्रेनिंग की बात आए तो Sardar Vallabh Bhai Patel national police academy से बेहतर कोई भी नहीं है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज वापस वही आ जाती है, पॉलिटिकल विल और पॉलिटिकल इनिशिएटिव। अब किसी भी तरीके से हम डीजीपी को ब्लेम नहीं कर सकते कि उसने किस तरीके से उसे प्रोफेशनली हैंडल किया या अनप्रोफेशनली हैंडल किया। क्यों? क्योंकि वो काम कर रहा है सीएम की एड एंड एडवाइस पे, उन्हें तो उसे ही रिपोर्ट करना है। तो इस तरीके से जो पॉलिटिकल विल है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब हमें यही देखना है कि किस तरीके से ये जो छोटे-छोटे कॉन्फ्लिक्ट हैं, छोटे-छोटे डिस्टर्बेंस हैं, अपना पॉलिटिकल इंटरेस्ट है, इन चीज़ों को साइड में रख के देश के बारे में सोचे, टैलेंट यूटिलाइजेशन के बारे में सोचे, पुलिसिंग के बारे में सोचे, तो ये सारी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। चलिए अब बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल के बारे में, enforcing the ban on the two finger test. अब टू फिंगर टेस्ट क्या है, सबसे पहले उसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। टू फिंगर टेस्ट कंडक्ट किया जाता है रेप सर्वाइवर्स पे और जिसके साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है उसके ऊपर। अब टू फिंगर टेस्ट के अंदर किया ये जाता है, टू फिंगर और थ्री फिंगर टेस्ट होता है। बेसिकली टू फिंगर और three fingers are inserted into the vagina of the rape survivor और the person who had sexual assault, और उसके बाद ये चेक किया जाता है कि क्या वो बेसिकली सही था या नहीं था। इसका कोई भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं है और इससे ये किसी भी तरीके से प्रूव नहीं होता या डिसअप्रूव भी नहीं होता कि रेप हुआ भी है या नहीं। तो इस चीज को नल एंड वॉइड करार दे दिया गया, इसको बैन कर दिया गया on thirty first October by Supreme Court. उन्होंने कहा कि अब से किसी भी तरीके का टू फिंगर टेस्ट नहीं होगा ऑन रेप और सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर। अगर ऐसा होता है तो उसे माना जाएगा मिसकंडक्ट। ये टेस्ट जो है ये रिग्रेसिव है, इन्वेजिव है और इसका किसी भी तरीके से साइंटिफिक बेसिस नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया हाल फिलहाल में ही कि ये ना तो प्रूव करता है रेप को, ना ही डिसअप्रूव करता है। Rather what it does is ये रीविक्टिमाइज कर देता है, उनको वापस वही ट्रॉमा सामने आता है, वही चीज वापस सामने आती है और उसी तरीके की चीजें दिमाग में आती है। इन 2013 टू in Lilu versus state of Haryana Supreme Court ने यह कहा कि टू फिंगर टेस्ट जो है वो रेप सर्वाइवर के राइट्स को वायलेट करता है। Section 53 A of evidence act ये साफ-साफ कहता है कि किसी भी तरीके से जो प्रीवियस सेक्सुअल एक्सपीरियंस है रेप सर्वाइवर का, या जो ये कह रहा है कि उनके साथ रेप हुआ है, वो मैटर नहीं करेगा। वो प्रीवियसली उन्होंने क्या कंसेंट दिया था या उनका कैसा सेक्सुअल एक्सपीरियंस रहा है, वो चीजें मैटर नहीं करती। 2014 के अंदर यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने गाइडलाइंस भी इशू की, बट इसके ऊपर किसी भी तरीके का सीरियस कदम नहीं उठाया गया क्योंकि बहुत सारे मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के पास ये गाइडलाइन पहुंची ही नहीं।
अब इसका क्या इंपैक्ट होता है, टू फिंगर और थ्री फिंगर टेस्ट का क्या इंपैक्ट होता है केस के ऊपर, उसे जान लेते हैं। कोई भी क्रिमिनल केस होता है उस पर मेडिकल प्रैक्टिशनर का जो ओपिनियन होता है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है। क्यों? क्योंकि वो एक्सपर्ट है। अब सबसे पहले मेडिकल प्रैक्टिशनर यहाँ पे क्या करेगा, जब हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं रेप की, तो वो यही चीज़ बताएंगे कि क्या वहाँ पे कोई तरीके की रेजिस्टेंस थी, बचने की कोशिश की रेप सर्वाइवर ने, क्या उसके एविडेंस पाए गए कहीं पे भी शरीर पे। दूसरी चीज़ कि इंटरकोर्स हुआ था या नहीं, ये दो चीज़ों के ऊपर वो कमेंट करेंगे। रेप जो है वो लीगल टर्म है, वो किसी भी तरीके से मेडिकल टर्म नहीं है। उसे कौन प्रूव करेगा या उसे कौन सामने लेके आएगा, तो उसे इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर सामने लेके आएगा कि ये रेप हुआ है। और अगर अनसॉलिसिटेड ओपिनियन दिया जाता है मेडिकल प्रैक्टिशनर द्वारा तो वो केस को वीक कर देता है। अब हम ये चीज़ को फॉलो करते हैं कि अगर हमें किसी को पनिशमेंट देना है तो we need to give that punishment beyond the reasonable doubt. हमें बिल्कुल डाउट नहीं है, अगर थोड़ा सा भी डाउट रहता है तो हम पनिशमेंट नहीं देते। कोई भी तरीके के क्राइम को प्रूव करना पड़ता है बियॉन्ड द रीजनेबल डाउट। अब इसके पीछे रीजन ये है कि चाहे हजार दोषी छूट जाए, एक निर्दोष को सजा नहीं होनी चाहिए। ये सारी चीजें यहाँ पे बताएंगे। इसके अलावा इस आर्टिकल के अंदर बहुत सारी अलग-अलग इंफॉर्मेशन भी दी गई है जिसके बारे में हम चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि वो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरी चीज इसके अंदर इंपॉर्टेंट ये है कि अब जो है हम ट्रेनिंग को इम्प्रूव करें, मेडिकल प्रैक्टिशनर्स की ट्रेनिंग को इम्प्रूव करें और उनको इस चीज़ के अंदर लेके आएं कि किस तरीके से वो जो टू फिंगर टेस्ट है उसको बैन कर दे, क्योंकि रिमोट एरिया में बहुत जगह इंफॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती, बहुत जगह ये जो है अवेयरनेस नहीं आती। तो हमें इस तरीके का कैंपेन चलाना है, वहाँ पे ट्रेनिंग देनी है, अवेयरनेस क्रिएट करना है और इस तरीके से हम एनफोर्स करेंगे ban on the two finger test. अब बात हम कर लेते हैं दूसरे आर्टिकल की, the governor versus the government. अब ये बात की जा रही है केरला के गवर्नर के बारे में कि किस तरीके से वहां पे प्रॉब्लम चल रही है, ये तो हम सब जान रहे हैं और पिछले कुछ दिनों में हमने इसकी बार-बार बात करी। अब आइए इसकी क्रोनोलॉजी समझ लेते हैं कि किस तरीके से ये जो कॉन्फ्लिक्ट है अनफोल्ड हुआ। सबसे पहले वाइस चांसलर अपॉइंट किए गए एपीजे अब्दुल कलाम टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी के सीजा थॉमस, जिसे सीपीआईएम जो वहां की रूलिंग पार्टी है उसने बॉयकॉट कर दिया। क्यों? क्योंकि जो बाकी नॉमिनीज थे उनको साइड में रख के, गवर्नमेंट के नॉमिनीज को साइड में रख के गवर्नर ने इन्हें अपॉइंट कर दिया, गवर्नर ने इन्हें वाइस चांसलर अपॉइंट कर दिया। अब गवर्नर के पास क्या रीजन था? तो गवर्नर के पास ये रीजन था कि सुप्रीम कोर्ट ने राजश्री एमएस जो वाइस चांसलर थे केटीयू के, उन्हें हटा दिया था। कौन से कंडीशन के ऊपर? कि वो यूजीसी के नॉर्म्स एंड रेगुलेशन को वायलेट कर रहे हैं। उसी चीज को देखते हुए एपीजे अब्दुल कलाम टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को अपॉइंट कर दिया किसने? हमारे वहां के गवर्नर मिस्टर आरिफ मोहम्मद खान ने। अब इसके अगेंस्ट एलडीएफ गवर्नमेंट आ गई, बिल्कुल एकदम इसके अपोजिशन में आ गई और इसी चीज को देखते हुए मिस्टर आरिफ मोहम्मद खान ने ये चीज कहा कि ये जो है कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी को नीचे गिराने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने कहा कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस अच्छे नहीं होंगे।
अगर आपने वाइस चांसलर्स को उनकी ड्यूटी परफॉर्म करने से रोका तो ये चीज़ सही नहीं होगी। उन्होंने यहाँ तक कि कहा कि आप आइए, एक काम करिए, आप राजभवन में आइए और मुझे अटैक कीजिए, मेरे ऊपर अटैक कीजिए अगर आप में हिम्मत है तो। उन्होंने कहा कि मैं जो आप मेरे सामने प्रोटेस्ट करने वाले हैं मैं उसे खुद ज्वाइन करूंगा अगर आप में हिम्मत है कि आप मुझे फेस कर पाएँ और मेरे साथ डिबेट कर पाएँ। गवर्नर यहीं तक नहीं रुके, गवर्नर ने बाकी जितने वाइस चांसलर हैं उनसे भी रेजिग्नेशन मांग लिया इस कंडीशन के ऊपर कि उन्हें भी इसी तरीके से अपॉइंट किया गया है जिस तरीके से केटीयू के वाइस चांसलर को अपॉइंट किया गया है, तो वो भी यूजीसी के गाइडलाइंस को जो है वॉयलेट कर रहे हैं, ये चीज उन्होंने कही। इसके ऊपर थोड़ी बहुत राहत मिली केरला गवर्नमेंट को हाईकोर्ट द्वारा, जिसने रिस्ट्रेन कर दिया है गवर्नर को to pass final orders as chancellors. तो उसके लिए उन्होंने थोड़ा सा उन्हें क्या है रोक दिया है, ये थोड़ा सा उनके लिए बेटर हो गया है केरला गवर्नमेंट के लिए। आरिफ मोहम्मद खान के ऊपर एक और प्रॉब्लम आई, वो तब जब उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कंडक्ट करी और उसके अंदर उन्होंने दो टीवी जर्नलिस्ट को बाहर रख दिया, जिसके अंदर कायराली टीवी और मीडिया वन टीवी, कहा कि ये दोनों जो हैं ये बायस्ड हैं और इनकी अप्रोच जो है वो सही नहीं है, ये बायस्ड न्यूज़ दिखाते हैं। बहरहाल इस चीज़ को तय करना कि वो बायस्ड हैं कि नहीं, इसकी किसके पास अथॉरिटी, इसकी जनता के पास अथॉरिटी है। किसी भी तरीके से किसी भी जर्नलिस्ट को कहीं पे भी जाने से रोका नहीं जा सकता until and unless that is against the national security. तो ये चीज़ तो साफ है कि उन्होंने जो ये कदम उठाया वो गलत था, क्योंकि फ्रीडम ऑफ प्रेस तो यही कहता है, और इस चीज़ का बहुत ज़्यादा जो है अपोजिशन हुआ। ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। अब इन सारी चीज़ों में सबसे ज़्यादा फेस कौन कर रहा है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कौन फेस कर रहा है, तो प्रॉब्लम फेस कर रही है गवर्नेंस। किसी भी तरीके का इंपॉर्टेंट डिसीजन नहीं लिया जा रहा, और ये जो टर्मॉइल है इसमें पब्लिक इंटरेस्ट जो है वो कैजुअलिटी की तरह हमारे सामने आ रहा है। इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे ये चीज़ें शांत हो, गवर्नेंस वापस रास्ते पे आए और चीज़ें बेहतर तरीके से आगे की ओर चलें।